Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत सी और सरल सी डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। ये देखने में जितनी खूबसूरत है, बनाने में उतनी ही इजी है। वैसे तो ये टू रो की डिज़ाइन है, लेकिन इस डिज़ाइन में एक रो जो है वो बिल्कुल सिंपल बिनी जाती है। इस डिज़ाइन को आप आंख बंद करके आराम से बुन सकते हैं। इसकी जो रो सिंपल बिनी जाती है वो बैक साइड से बिनी जाती है और पूरी उल्टे उल्टे फंदों से बनाई जाती है। इसे आप सिंगल कलर में भी डाल सकती हैं और आप चाहे तो इसे डबल कलर या multicolour में भी डाल सकती हैं। ये थ्री फंदों की डिज़ाइन है, इसलिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जब हम फंदे डालेंगे वो थ्री के मल्टीपल्स में डालेंगे, टू फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे। यहाँ पर मैंने सेवनटीन फंदे डाले हैं। वन रो का बॉर्डर बिना है जो कि आगे से यानी कि राइट साइड से उल्टे उल्टे फंदों से बनाया गया है। ये डिज़ाइन बैक साइड से शुरू होगी। अगर आप सिंगल कलर में बनाती हैं तो आप राइट साइड से भी शुरू कर सकती हैं, लेकिन अगर आप डबल कलर या multicolour में बनाती हैं तो आपको ये डिज़ाइन बैक साइड से शुरू करनी होगी। डिज़ाइन को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आती है, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, comment करें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। ये डिज़ाइन राइट साइड से इस तरह से दिखाई देती है और बैक साइड से इस तरह से दिखाई देती है। यहाँ पर मैंने सिंगल कलर से एक बार डिज़ाइन बना ली है। अब आपके लिए मैं दूसरी बार जब डिज़ाइन बनाऊंगी तो डबल कलर में बना रही हूँ। तो अब हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। डिज़ाइन की फर्स्ट रो जो कि बैक साइड से है, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। आप चाहें तो इसे उल्टा बिन सकती हैं। इसके बाद के सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बिन लेंगे। पूरी रो हम उल्टे उल्टे फंदों से बनाएंगे। डिज़ाइन की फर्स्ट रो जो कि बैक साइड से है, उल्टे उल्टे फंदों से बनाई जाएगी। अब हम डिज़ाइन की सेकंड रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। ये डिज़ाइन की मेन रो है। इसको ध्यान से देखिएगा, आसान है लेकिन ध्यान से देखना ज़रूरी है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। आप चाहें तो इसे सीधा बुन सकती हैं। उनको अपनी तरफ आगे करेंगे और तीन फंदे, तीन फंदों की डिज़ाइन है इसलिए हम तीन फंदे उल्टे बिन लेंगे।
ये हमने तीन फंदे उल्टे बिन लिए हैं। अब हम दो फंदे पहले वाली सिलाई पे कर लेंगे और ऊन को इन दो फंदों के आगे से इस तरह से ले जाएंगे, पीछे कर देंगे। फिर दोनों फंदे इस पहली वाली सिलाई कर देंगे और उनको फिर से आगे कर लेंगे। इस तरह से ये तीन फंदों की डिज़ाइन बनेगी। फिर इसी तरह से बनाएंगे, ये एक, दो और ये तीन, तीन फंदों की डिज़ाइन है। तीन फंदे हमने उल्टे बिन लिए हैं। अब दो, दो फंदों को हम पहले वाली सिलाई कर लेंगे और इसके बाद इस तरह से उनको पीछे ले जाएंगे। फिर इस तरह से सिलाई पे करने के बाद उनको फंदों को इस तरह से करने के बाद उनको फिर आगे ले आएंगे। फिर इसी तरह से तीन फंदे बुन करके डिज़ाइन बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, ये एक, दो और ये तीन। दो फंदों को हम ये सिलाई पे कर लेंगे, उनको पीछे की तरफ ले जाएंगे, दोनों फंदों को फिर पहली सिलाई करेंगे और उनको आगे ले करके फिर से तीन फंदों से इसी तरह से डिज़ाइन बनाएंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ये डिज़ाइन की सेकंड रो है जो कि राइट साइड से है। तीन फंदों की बनाई है। तीन फंदे उल्टे बना करके इस तरह से डिज़ाइन बनाई जाएगी। अब हम इसको डबल कलर में डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं, इसलिए इसमें हम दूसरे कलर का ऊन लगा लेंगे और वो भी हम किधर से लगाएंगे, बैक साइड से। और पहला फंदा वैसे हम स्लिप करते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने दूसरे कलर का ऊन लगाया है तो उसको भी हम उल्टा बिन लेंगे और पूरी रो हम उल्टे उल्टे फंदों से बनाएंगे। डिज़ाइन की सेकंड रो और डिज़ाइन की थर्ड रो जो कि बैक साइड से है, उल्टे उल्टे फंदों से बनाई जाएगी। ये इस तरह से उनको फंसाते चले जाएंगे दूसरे कलर के उनको, और पूरी रो हम उल्टे उल्टे फंदों से बना लेंगे। हम डिज़ाइन की फोर्थ रो पर हैं। ये रो किस तरह से बनाएंगे, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। डिज़ाइन की जगह चेंज करनी है तो हम क्या करेंगे, पहले मैंने इन तीनों फंदों पे डिज़ाइन बनाई थी, अब इन तीनों फंदों पे डिज़ाइन नहीं बनानी है, डिज़ाइन की जगह चेंज करनी है। हम क्या करेंगे, उनको अपनी तरफ आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बिन लेंगे। ये एक, दो, ये दो बिन लिए, फिर तीन और डिज़ाइन के लिए, क्योंकि तीन फंदों की डिज़ाइन है इसलिए डिज़ाइन के लिए तीन फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। ये तीन फंदे हमने उल्टे बिन लिए हैं। फिर जैसे हमने सेकंड रो बनाई थी उसी तरह से दो फंदे इस तरह से करेंगे और इसके बाद उनको पीछे ले जाएंगे और इस तरह से दोनों फंदे उतार लेंगे। फिर इसी तरह से उनको आगे लाएंगे, दो फंदे, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। तीन फंदे उल्टे बनाने हैं, सिलाई पे इस तरह से फंदों को उतारना है, फिर उनको पीछे करके फिर से इन फंदों को सिलाई पे ले लेना है। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है। ये देखिए, ये तीन फंदे हम उल्टे बिन लेंगे, ये एक, दो और ये तीन।
ये दो फंदे हम इस तरह से सिलाई पे करेंगे, उनको पीछे करेंगे, फिर से दो फंदे इस तरह से ले लेंगे, फिर इसी तरह से करेंगे, तीन फंदे उल्टे बिनेंगे, ये एक, दो और ये तीन। ये दो फंदे ऐसे हम ले लेंगे और ये पीछे ऊन करके फिर से इन दोनों फंदों को सिलाई पे ले लेंगे। अब इन दोनों फंदों को हम चाहे तो उल्टा बिन सकते हैं और चाहे तो एक फंदा उल्टा बिन लेंगे और लास्ट वाला फंदा सीधा बुन लेंगे। इस तरह से हमारी ये सेकंड, ये फोर्थ रो कंप्लीट हो जाएगी। ये डिज़ाइन बनने के बाद इस तरह से दिखाई देगी। इस डिज़ाइन को आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जैसे बच्चों की फ़्रॉक में, स्वेटर में, cardigan में, koti में, किसी में भी आप इसे डाल सकते हैं। जिस प्रोजेक्ट में आप डालेंगे उसकी सुंदरता बढ़ जाएगी और ये बनाने में भी बहुत ही इजी है। इसे आप बहुत ही आसानी से और कम समय में बना सकती हैं। तो फिर फ्रेंड्स, कल मिलते हैं एक नई डिज़ाइन के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।